नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। मैं हूं Aunindyo Chakravarty और आज मैं स्टूडियो में आपके लिए भारत का सबसे बेशकीमती अमूल्य रतन लेकर आया हूं। जी हां, प्याज। आप जानते हैं ये कितना कीमती हो चुका है इस वक्त। और इधर आते आते NewsClick के बहुत सारे मेरे कॉलीग मुझे मार पीट कर इसको छीनने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मैं किसी तरह इसको लेकर पहुंचा हूं, क्योंकि आप जानते हैं इस वक्त प्याज हमें रुला रहा है, अच्छे दिन भुला रहा है, और इसी का हिसाब आज के इस शो में हम लगाएंगे। तो सबसे पहले तो हम समझते हैं कि ये आता कहाँ से है। आप देखिए, भारत में लगभग साढ़े तेईस मिलियन टन प्याज उगाया जाता है। ये 2017-18 का नंबर है और इसमें से लगभग 14-15 मिलियन टन हम लोग खा लेते हैं, भारत में ही खा लेते हैं, बाकी एक्सपोर्ट होता है। यानी कि 60-65% हम भारत में ही खपत कर लेते हैं और बाकी एक्सपोर्ट कर देते हैं। अब देखिए, प्याज हमें क्यों रुलाता है? हर 2-3 साल में इसी वक्त हमें रोना आता है क्योंकि दाम 100 को पार कर जाता है प्रति किलो। लेकिन आप देखिए, जनवरी और मई के बीच में प्याज 10, 8, 10, 15 रुपए में हमें हमारे लोकल सब्जी वाले के पास मिल जाता है। वो क्यों होता है? क्योंकि प्याज हमारे देश में सबसे ज़्यादा रबी सीजन में उगाया जाता है, यानी कि जनवरी से मई के बीच में फ्रेश प्याज का सप्लाई आता रहता है। उस वक्त किसानों को कि-, कितना मिलता है? एक रुपया प्रति किलो। एक रुपया प्रति किलो में किसान बेचते हैं। और किसको बेचते हैं? बड़े आड़तियों को बेचते हैं, जो होलसेल ट्रेडर होते हैं। क्या वो सारा सप्लाई हमारे पास आता है? जी नहीं, क्योंकि आड़तीय जो है, और एक चीज़ याद रखिएगा कि बड़े आड़तीय हमारे देश में सबसे ज़्यादा से ज़्यादा 8-10 शायद होंगे जो पूरा प्याज का ट्रेड जो है उसको कंट्रोल करते हैं। और ये लोग कुछ रख लेते हैं अपने गोदाम में और कुछ रिलीज करते हैं। और इसके कारण अगर किसान को 1 रुपया भी मिल रहा होगा, हम लोग 10 रुपए में खरीदते हैं। इसका एक कारण ये भी है कि दाम अनियन का यानी कि प्याज का बढ़ता रहता है, क्योंकि उसमें जितना पानी की मात्रा होती है वो कम होता जाता है। जब किसान फसल काटता है और आड़तीय तक लाता है, आप सोच लीजिए कि 10 किलो का उनको 100 रुपए मिला हो, है ना। अब वो सूखने लगता है, अब उसी 100 रुपए का प्याज कितना हो जाता है? 9 किलो। अब दाम एवरेज कितना हो गया? 11 रुपए।
अब आड़ती क्या करता है, उस पर अपना प्रॉफिट डालता है और उसको ले जाकर सब्जी वाले के मंडी तक बेचता है। सब्जी वाला उसको जब आपके पास लाता है तो अपना भी प्रॉफिट या मुनाफा उस पर डालता है। तो एक तरफ प्याज सूख रहा है 10 किलो, सबसे पहले 9 किलो हो गया, वो 8 किलो हो गया रिटेलर तक पहुंचते पहुंचते, यानी कि औसत दाम उसका बढ़ गया, वेट कम हो गया। और दूसरे तरफ क्या हो रहा है कि मुनाफा भी डाला जा रहा है और इसको ट्रांसपोर्ट करने का पैसा भी डाला जा रहा है। तो किसी भी टाइम पे हमारे पास जिस रेट पे प्याज आता है वो किसान को नहीं मिलता है। लेकिन आप याद रखिए कि जून के महीने के बाद से फ्रेश अनियन यानी कि फ्रेश प्याज आना बंद हो जाता है और उस वक्त आड़तिया ने जो गोदाम में रखा हुआ है प्याज वो धीरे-धीरे वो रिलीज करने लगते हैं। हाँ, लगभग अगस्त के बीच में दो जगह से प्याज का सप्लाई फिर से शुरू होता है, एक है आंध्र प्रदेश और दूसरा है तमिलनाडु। ये अगस्त सितंबर में थोड़ा-थोड़ा प्याज, फ्रेश प्याज आता है, फिर से दाम थोड़े से घटते हैं। जून जुलाई में बढ़ते हैं, अगस्त में फिर से थोड़ा सा घटता है और फाइनली महाराष्ट्र से सप्लाई आने लगता है अक्टूबर के महीने में और फिर गुजरात से दिसंबर में। तो आखिरी तीन जो महीने हैं हमारे प्याज खाने के साल के, यानी कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ज़्यादातर प्याज जो आ रहा है उस वक्त वो कहाँ कहाँ से आता है? आता है आंध्र प्रदेश से, महाराष्ट्र से, गुजरात से और थोड़ा बहुत तमिलनाडु से आता है और कर्नाटक से भी आता है। तो बाकी टाइम पे पूरे देश से आ रहा है। लेकिन याद रखिए महाराष्ट्र अकेला देश का 30% सप्लायर है, कर्नाटक से आता है लगभग 22% और गुजरात से 10%। आप इन तीनों को मिला लीजिए तो लगभग 60 से 65% प्याज इन्हीं तीन राज्यों से आ रहा है और वेस्टर्न और सदर्न राज्यों से ही आखिरी के महीनों में प्याज आता है। यहाँ पे अगर अनसीजनल रेन हो जाए यानी कि बेमौसम बारिश हो जाए तो क्या होता है, ये सप्लाई इन महीनों में बंद हो जाता है। और ये ऐसा नहीं है कि किसान सप्लाई नहीं कर रहे हैं मंडी में। क्या होता है कि अगर किसान 100 किलो प्याज उगा रहे थे और बारिश में वो पूरा फसल नहीं निकाल पाए, कुछ कुछ खराब हो गया, हाथ में 40 किलो आया, ये नहीं कि वो अपने पास रख लेते हैं, वो पूरा 40 किलो ले जाते हैं मंडी में, जो होलसेलर है वो पूरा खरीद लेते हैं, उतने दाम नहीं देते हैं और उसको गोदाम में रख लेते हैं। आपके पास रिलीज करते हैं 10 किलो और जब दाम बढ़ जाता है, कहा जाता है कि प्याज नहीं है मार्केट में, दाम बढ़ रहा है, दाम बढ़ रहा है, 15 रुपए का प्याज 150 में बिकता है, तब वो बाकी रिलीज करते हैं। यानी कि बड़े आड़ती, बड़े होलसेलर धीरे धीरे आर्टिफिशियली, कृत्रिम तरीके से दाम बढ़ाते हैं प्याज का और बाद में जब प्याज का दाम बढ़ जाता है तब रिलीज करते हैं।
आप इकोनॉमिक पॉलिटिकल वीकली में एक आर्टिकल पढ़ सकते हैं जो कि 2011 की प्याज का जो शॉर्टेज हुआ था उसके बारे में है, और उसमें उन्होंने एनालिसिस करके दिखाया कि दिल्ली जैसे शहर में मंडी में जब दाम बढ़े थे, कब बढ़े थे? दाम तब बढ़े थे जब जब सप्लाई सबसे ज़्यादा था। इसका मतलब है कृत्रिम तरीके से दाम को बढ़ाया गया और जब दाम बढ़ गया तब सप्लाई लाया गया। हमारे देश में प्याज बहुत सारा है, ज़्यादा उगता है, फिर भी इसका सप्लाई नॉर्मल नहीं होता है, बड़े आड़ती इसको कंट्रोल करते हैं, इसलिए किसानों को पैसा नहीं मिलता है और हमको भी ज़्यादा देना पड़ता है। इसका क्या उपाय है? आप देखिए कि प्याज खाने वाले बहुत सारे हैं, उगाने वाले बहुत कम। वोट ज़्यादा खाने वाले देते हैं, उगाने वाले कम देते हैं, इसलिए सरकारों को प्याज उगाने वालों की उतनी पड़ी नहीं होती। हाँ खैर, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके घर में प्याज लहसुन खाने की रीत ही नहीं है, उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता है प्याज का हुआ क्या। जैसे कि nirmala sitharaman जी, वो खाती नहीं है, खैर वो बहुत परेशान है इस वक्त कि प्याज का दाम बढ़ रहा है, लेकिन वो खाती नहीं, उतना समझ नहीं आता उनको कि क्या हो रहा है। इस तरीके से आप भी हो सकते हैं खाते नहीं, आपको फर्क नहीं पड़ता है, जो लोग खाते हैं उनको ज़रूर फर्क पड़ता है। अगर प्याज का रेट लगभग सेम रखना हो कि कभी पंद्रह रुपए दे देंगे लेकिन कभी पैंतीस दें, डेढ़ सौ ना देना पड़े, तो सरकार को चार पांच चीज साथ में करना होगा। किसान जब ज़्यादा पैदा करते हैं उनको पैसा नहीं मिलता, उनको लॉस में बेचना पड़ता है। अगर सरकार जिस तरीके से धान और गेहूं में जिस तरीके से एक minimum support price यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य देती है, उसी तरीके से अगर प्याज में दे दे तो क्या होगा कि हमें पूरे साल थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ेगा, लेकिन ऐसा हाल नहीं होगा कि कभी हम दस रुपए में खरीद रहे हैं तो कभी डेढ़ सौ में खरीद रहे हैं। दूसरी बात है, जब शॉर्टेज हो सकता है, कभी भी हो सकता है, जब बेमौसम बारिश हो, शॉर्टेज हो सकता है, तो उस वक्त सरकार को लगभग दो लाख से ढाई लाख जो प्याज है इसको अपने गोदामों में रखना पड़ेगा ताकि वो रेगुलर रिलीज हो सके। जब ज़्यादा उत्पादन हो रहा है तब minimum support price की ज़रूरत है, और जब बढ़ रहा है तब उसको रोकने की ज़रूरत है। इसका मतलब है आड़ती जो बड़े-बड़े रिटेलर हैं उनका जो कंट्रोल है उसको भी तोड़ना पड़ेगा। यानी कि किसानों का, जैसे हम दूध में जानते हैं अमूल का हुआ या मदर डेयरी का हुआ, उसी तरीके से किसानों का एक तरीके से आपको कोऑपरेटिव बनाकर उसको बढ़ावा देना पड़ेगा ताकि आड़ती उसको रोक ना सके। आड़ती क्या करते हैं, मंडियों को दो दिन दिन के लिए रोक देते हैं, किसान बेच नहीं पाते, उनको बेचना पड़ता है और रिटेलर के पास नहीं आता है, हमारे पास नहीं आता, दाम बढ़ जाता है। आड़तीय और लोकल नेताओं का बहुत बड़ा एक नाता है, इसको भी तोड़ना पड़ेगा। ये सरकार नहीं तोड़ेगी, ये नेता नहीं तोड़ेंगे, हम जैसे लोगों को ही इनको वोट देकर निकालना पड़ेगा जो इन आड़तियों के साथ मिलकर किसानों को भी लूटते हैं, हमको भी लूटते हैं। और एक और चीज़ इसमें बहुत ज़रूरी है, वो है कि minimum export price एक रखा जाए।
एक्सपोर्ट को मत रोकिए, इतना सारा पैदावार हो रहा है, किसान को लॉस ना हो, लेकिन minimum export price रखिए ताकि जो मार्केट प्राइस देश में है उससे काफ़ी ज़्यादा हो, तभी आप एक्सपोर्ट कर पाए। नहीं तो कृत्रिम तरीके से प्याज का दाम बढ़ेगा और प्याज हमको रुलाता रहेगा।